हेलो फ्रेंड्स, एक बड़ी अपडेट सामने निकल कर आ रही है कि CTET नौ को होने वाली परीक्षा हुई स्थगित। यही नहीं, ये भी आ, बहुत सारे बच्चों के द्वारा सवाल किया जा रहा है कि सर सिर्फ 9 जनवरी को परीक्षा स्थगित हुई है या 9 जनवरी से शुरू होकर जो चौबीस दो फरवरी तक है सभी की परीक्षा स्थगित हो गई है। तो दोस्तों लगातार ये कमेंट करके और व्हाट्सएप के द्वारा पूछा जा रहा था कि सर ये न्यूज़ सही है या गलत है। तो दोस्तों आपको साफ साफ शब्दों में कंक्लूजन के साथ बता दूं कि ये खबर बिल्कुल गलत है। अब मैं ये प्रूफ के साथ आपको दिखाता हूं कि कैसे गलत है। और यहाँ पे कहा जा रहा है कि सात फरवरी तक स्थगित कर दिया गया है नौ जनवरी को आयोजित की जाने वाली परीक्षा CTET, और CTET अब नौ जनवरी को होने वाली परीक्षा सात फरवरी को आयोजित की जाएगी। परीक्षा का मोड कंप्यूटर बेस्ड होगा। और कलेश कहा जा रहा है कि CTET में शामिल होने वाले उम्मीदवार अन्य परीक्षा की तारीखों से कलेश होने के कारण लंबे समय से परीक्षा को स्थगित करने की मांग कर रहे थे। सीबीएसई ने उनकी मांग को स्वीकार कर लिया है। अब बोर्ड ने नोटिफिकेशन जारी कर कहा है कि CTET अब नौ जनवरी को होने वाली परीक्षा सात फरवरी को आयोजित की जाएगी। तो दोस्तों ये खबर मैंने जब ऑफिशियल CTET के ऑफिशियल वेबसाइट पे गया तो ऐसी कोई भी नोटिस नहीं निकली थी जिस पर विश्वास किया जा रहा है कि नौ जनवरी या आने वाली सभी परीक्षा CTET की स्थगित हो गई है। पता नहीं ये गूगल पे भी और अन्य टीवी न्यूज़ चैनलों पर भी ये कहा गया है कि नौ एक दो हज़ार तेईस, सात दो दो हज़ार तेईस तक का जो परीक्षा है वो स्थगित कर दिया गया है। अब क्या ट्रांसलेट किया गया, क्या समझा गया, ये पता नहीं है, लेकिन आप सबों को मैं अग्रिम शुभकामनाएं देता हूँ। कमर कस के तैयार हो लीजिए और सात दिन भी दस दिन भी पढ़ लेते तो ज़रूर आप एट्टी फाइव, नाइन्टी और हंड्रेड स्कोर कर सकते हैं। परीक्षा की तैयारी में जुट जाइए, एडमिट कार्ड आपका जारी हो जाएगा <coughs> जो नौ जनवरी को जिनकी भी परीक्षा है। और ये आप ऑफिशियल वेबसाइट पे चलिए, वहाँ पे देख लीजिए कि क्या सही है क्या गलत है। साच कंगन को आरसी के साथ। दोस्तों जब ऑफिशियल वेबसाइट पे आइएगा तो आप यहाँ देख सकते हैं, नी स्क्रॉल करके नीचे चलिए और यहाँ स्क्रॉल करते हुए यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे कहीं भी पब्लिक नोटिस आ, आज या कल के डेट में नहीं है, सत्ताईस बारह का है जो पब्लिक नोटिस है। तो ये अनायास ही बोला जा रहा है कि CTET की परीक्षा क्या होगी, स्थगित होगी। आप अपना तैयारी कीजिए, फिर से शुभकामनाएं देता हूँ। ये न्यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा इस मेरे चैनल को, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि बहुत अभ्यर्थी ये सच मान बैठे हैं कि एग्ज़ाम नौ जनवरी को नहीं होगा। ऐसा नहीं हो कि किसी विद्यार्थी का एग्ज़ाम छूट जाए तो आने वाले वो वैकेंसी में शामिल नहीं हो पाएंगे। कृपया इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें। धन्यवाद।